और अभी कैसे हो तुम? मैं तो अच्छा हूँ, तुम बताओ कौन से गहन चिंतन में बैठे हो तुम? अरे यार, सोच रहा था SIP शुरू करूँ, कुछ ना कुछ तो सेविंग स्टार्ट करनी होगी ना। तो मैंने सुना है SIP वगैरह आजकल अच्छा ऑप्शन है, पर समझ में नहीं आ रहा कि कहाँ से करूँ। अरे वाह, ये तो बहुत बढ़िया विचार है। मैं तो तुमसे को कब से सलाह दे रहा था कि SIP शुरू करो, थोड़े से अमाउंट से शुरू करो, पर जल्दी शुरू करो, पर तुम ही नहीं मानते थे। पर खैर कोई नहीं, जब जागो तभी सवेरा। तो अब तुम शुरू कर दो, अब क्या सोच रहे हो तुम? अरे मैं सोच रहा हूँ जिस बैंक में मेरा अकाउंट है उसी से शुरू करूँ, या फिर आजकल बहुत से लोगों को देखता हूँ कि ग्रो ऐप है, ईटी मनी है, और भी बहुत सारी ऐप हैं, तो उनके थ्रू वो लोग करते हैं। तो मेरी समझ में ये नहीं आ रहा है कि इतने सालों से जब वो लोग बैंक में अकाउंट रखे हैं, हमारा एक भरोसा है बैंक पे, तो वो लोग उससे क्यों नहीं करते हैं? वो लोग ये सब थर्ड पार्टी ऐप वगैरह से क्यों करते हैं? हाँ, सवाल तो तुम्हारा अच्छा है। चलो मैं तुम्हें बताता हूँ कि ऐसे कौन से कारण हैं जो बैंक से लोग नहीं करते हैं और इन थर्ड पार्टी ऐप से करते हैं। वैसे तो ये सबका अपना निजी डिसीज़न होता है, तुम भी अपना जो मैं बताऊंगा वो तो तुम्हारी जानकारी के लिए बता रहा हूँ ताकि तुम्हें चीज़ें क्लियर हो पाएँ। पर हाँ, तुम अपनी तरफ से भी चीज़ें एक्सप्लोर करके उसके बाद डिसाइड करना। हाँ वो तो मैं करूँगा, पर पहले पिक्चर तो क्लियर हो कि आखिर कारण क्या है। तो सुनो, मोटे मोटे तीन कारण होते हैं। सबसे पहला कारण तो ये है कि बैंक के पास ऑप्शन कम रहते हैं और ये थर्ड पार्टी ऐप के पास ऑप्शन ज़्यादा रहते हैं। ऐसे कैसे? बैंक इतना बड़ा, इतने सालों से काम कर रहा है, इनके पास ऑप्शन कम है। हाँ भाई, सोचो अगर एक्सिस का है तो एक्सिस के पास तो उनके अपने ही फंड होंगे ना, उनके पास वही सारे ऑप्शन होंगे जो वो अप, उनके खुद के होंगे। लेकिन ये जो थर्ड पार्टी ऐप है, इनके पास तो सारी कंपनीज़ के, सारे बैंक्स के, सबके ऑप्शन होंगे, एक ही जगह पे तुम्हें सब कुछ मिल जाएगा। तो हुए ना उनके पास ऑप्शन ज़्यादा और बैंक के पास ऑप्शन कम। अच्छा, तो तुम्हारा मतलब है कि कोई भी बैंक का अगर mutual fund मैं लेने जाऊंगा तो उस बैंक के अपने mutual fund ही उस बैंक की वेबसाइट पे मिलेंगे, दूसरे नहीं मिलेंगे, इस लहजे से ऑप्शन कम होंगे। हाँ बिल्कुल सही समझे, जबकि थर्ड पार्टी आपके पास हर कंपनी का, हर बैंक का, हर तरीके का mutual fund होगा। अच्छा, तो चलो ये पहला डिफरेंस हुआ, बाकी के दो डिफरेंस। दूसरा डिफरेंस ये है कि बैंक में रेगुलर फंड मिलते हैं और ये जो थर्ड पार्टी ऐप होती हैं यहाँ पर डायरेक्ट फंड मिलते हैं। ये रेगुलर और डायरेक्ट क्या हुआ? रेगुलर मतलब कि बीच में कमीशन जो होता है वो इन्वॉल्व होता है, वो तुमसे कमीशन नहीं लेंगे। लेकिन एक होता है एक्सपेंस रेशियो। अभी अभी तुमने इस फील्ड में कदम रखा है ना, तो मैं तुम्हें बता देता हूँ कि mutual fund कंपनीज ना हमसे एक्सपेंस रेशियो लेती हैं, एक तरीके का खर्चा होता है, क्योंकि जाहिर सी बात है वो हमारा पैसा मार्केट में लगाएंगी तो कुछ ना कुछ खर्च तो आएगा ना। एक फंड मैनेजर अलॉट किया जाएगा जो देखेगा मार्केट की सिचुएशन कैसी है, कहाँ पैसे लगाएं कहाँ ना लगाएं, तो उनका खुद का भी तो खर्चा होगा ना। तो यही खर्चे को एक्सपेंस रेशियो नाम दिया गया है, जो वो हम हमारे से लेती हैं। अगर हम सौ रुपये देंगे तो कुछ कंपनी पॉइंट सिक्स लेती है, कुछ पॉइंट फाइव लेती है, वन परसेंट से कम ही या उसके आसपास रहता है। तो वो होता है एक्सपेंस रेशियो। तो Bank से जो SIP वगैरह होती है वहाँ पर रेगुलर फंड रहते हैं, यानी कि कमीशन रहता है। तो कमीशन अगर रहेगा तो एक्सपेंस रेशियो ज़्यादा रहेगा। मतलब तुम कंफ्यूज मत हो, मैं तुम्हें बताऊं तो मोटा मोटा ये हुआ कि Bank में जो mutual fund होते हैं, SIP होती है, उसमें एक्सपेंस रेशियो ज़्यादा रहता है। और ये जो थर्ड पार्टी App होती हैं, अगर तुम इसमें कंपेयर करोगे तो एक्सपेंस रेशियो कम रहता है। कितना फ़र्क आता है? एक परसेंट या वन पॉइंट फाइव परसेंट के करीब। तो ये तो कम ही है ना, इतना डिफरेंस होने से क्या हुआ? Bank एक भरोसेमंद जगह है। ये तुम्हें अभी कम लग रहा है, पर अगर तुम लॉन्ग टर्म में बात करो, पच्चीस साल, तीस साल या बीस साल की SIP करो, अब जाहिर सी बात है तुम अगर अभी SIP शुरू कर रहे हो अपने रिटायरमेंट के लिए तो एक लंबा Investment हुआ ना। तो इतने लंबे टाइम में वही ये वन परसेंट जो होता है या वन पॉइंट फाइव परसेंट जो होता है, ये लाखों में होता है। अच्छा, इतना बड़ा अमाउंट हो जाता है? हाँ भाई, जाहिर सी बात है, इतना लंबा टाइम Investment करोगे तो लंबा ही तो अमाउंट हो जाएगा। अच्छा, तो ये तो मेरा नुकसान हो जाएगा। हाँ बिल्कुल सही पकड़े, ये तुम्हारा नुकसान हो जाएगा, क्योंकि अगर तुम एक्सपेंस रेशियो ज़्यादा दोगे तो तुम्हारा Returns कम हो जाएंगे। तो यही भी ये भी एक बहुत बड़ा फ़र्क है। मेन यही रीज़न है कि लोग थर्ड पार्टी App से करना ज़्यादा पसंद करते हैं, क्योंकि वहाँ पर रिटर्न ज़्यादा मिलता है। अच्छा, तो ये बात है। तो फिर तीसरा तीसरा क्या रीज़न है? तीसरा रीज़न ये है कि Bank ज़्यादा कन्वीनियंट नहीं होता है। जाहिर सी बात, अगर तुम्हें अपना कोई एसबीआई का फंड मॉनिटर करना है तो तुम एसबीआई की वेबसाइट पे जाओ, एक्सिस का कोई फंड लेना है तो एक्सिस पे जाओ, एचडीएफसी का लेना है तो एचडीएफसी पे जाओ। पर ये सारी App में क्या है, तुमने ग्रो App खोली, एंजल App खोली या कोई भी App खोली, तुम्हें जो भी फंड देखना है, जो भी चीज़ें मॉनिटर करनी है, सब के सब एक जगह पे आ जाती हैं। तुम्हें इतनी सारी App वैप का झंझट नहीं पड़ेगा। तो हुआ ना ये ज़्यादा कन्वीनियंट। अच्छा, समझ गया। मतलब इन तीन डिफरेंस की वजह से मेरे सारे दोस्त थर्ड पार्टी App ज़्यादा प्रेफर करते हैं। हाँ, तीन डिफरेंस हुए। पहला, Bank के पास ऑप्शन कम है, थर्ड पार्टी के पास ऑप्शन ज़्यादा है। दूसरा, Bank का एक्सपेंस रेशियो ज़्यादा होता है, यानी रिटर्न कम हो जाता है, और थर्ड पार्टी App का एक्सपेंस रेशियो कम होता है तो रिटर्न ज़्यादा हो जाता है। और तीसरा, Bank की App ज़्यादा कन्वीनियंट नहीं होती है और ये थर्ड पार्टी की App ज़्यादा कन्वीनियंट होती है। अब समझ में आया। चलो अब मैं थोड़ा और सोच समझ लूँ, उसके बाद मैं डिसाइड करता हूँ और जल्द से जल्द Investment स्टार्ट करता हूँ। हाँ भाई, जल्द जितना जल्दी करोगे उतना ही अच्छा होगा। लंबा समय रखोगे तभी ज़्यादा रिटर्न मिलेगा। हाँ भाई समझ गया, तू तो हमेशा जब देख तब मुझे यही सब समझाता रहता है। चलो चलता हूँ मैं, फिर मिलता हूँ। ठीक है भाई, धन्यवाद जो भी इन्फॉर्मेशन तुमने दी।